हे गाइस, कैसे हो आप लोग? बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast classes YouTube channel पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आप लोग के लिए social science यानी सामाजिक विज्ञान से दो काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में सीधे देखने को मिलेंगे। जी हमें दोस्त, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, चार चार मार्क वाले प्रश्न है जो आप लोग का नया पैटर्न है यूपी बोर्ड class 10th का, ठीक है। उसमें आप जानते हो कि social science में एक एक मार्क के ऑब्जेक्टिव आएंगे और चार चार मार्क के प्रश्न एक आएंगे और छः छः मार्क के मतलब प्रश्न आएंगे। तो उसी में ये दोनों जो प्रश्न है चार चार मार्क के प्रश्न हैं, चार चार मार्क में आप लोग के एग्जाम में आएंगे, तो इनको आप क्लियर कर लीजिए। वीडियो को अंत तक केवल आप देखते रहिए, वीडियो के साथ ही आपको याद हो जाएगा। देखिए मैंने ये एक पन्ने का इसका आंसर लिखा है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, आप वीडियो देखेंगे, वीडियो के संग ये चीज़ें याद हो जाएंगी, क्योंकि मैंने एकदम अच्छे से लिख रखा है ऐसे कि आपको याद हो जाए, ठीक है। आ, बाकी चलो आ, चलते हैं, वीडियो हम लोग शुरू करते हैं। देखिए जो पहला क्वेश्चन है आप स्क्रीन पे देख सकते हो, इसको थोड़ा मैं साइड में रख लेता हूँ, ठीक है। पहला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हो कि नमक सत्याग्रह क्यों प्रारंभ किया गया था, उसका संक्षिप्त विवरण दीजिए। ओके, यानी जो नमक सत्याग्रह था जो गांधी जी द्वारा आ, मतलब आ, प्रारंभ किया गया था, वो क्यों किया गया था, हमें उसका संक्षिप्त विवरण देना है। और देखिए यह प्रश्न आप लोग के बोर्ड एग्जाम में चार मार्क में आएगा, और जो चार मार्क में प्रश्न आएंगे, ठीक है, उनका आंसर आपको आ, कम से कम मतलब अस्सी शब्दों में देना होगा। ये मतलब इस बार दो हज़ार तेईस का ये नया पैटर्न है, उसके अनुसार मैं बता रहा हूँ, ठीक। तो चलो इसका आंसर हम लोग लिखते हैं। देखो आ, नमक सत्याग्रह क्यों प्रारंभ किया गया था, उसका संक्षिप्त विवरण दिया आ जाए तो उत्तर दाकर आप लिखोगे कि देश को एकजुट करने के लिए महात्मा गांधी को नमक एक शक्तिशाली प्रतीक दिखाई दिया। अब ऐसा क्यों है कि नमक ही शक्तिशाली प्रतीक दिखाई दिया? क्योंकि भाई आ, नमक का प्रयोग अमीर गरीब सब लोग आ, करते थे, इसीलिए, ठीक है। तो पहली लाइन यही लिखोगे कि देश को एकजुट करने के लिए महात्मा गांधी को नमक एक शक्तिशाली प्रतीक दिखाई दिया। चूंकि नमक का अमीर गरीब सभी इस्तेमाल करते थे, क्योंकि यह भोजन का एक अभिन्न हिस्सा था। तो इतना लिखोगे। उसके बाद लिखोगे इसलिए नमक पर कर, कर यानी वही टैक्स, और उसके उत्पादन पर केवल सरकारी अधिकार को महात्मा गांधी ने सबसे दमनकारी पहलू बताया। देखिए उस समय क्या था ना कि जो अंग्रेज थे उस समय नमक पे आ, मतलब उनके आ, जैसे उत्पादन पे केवल उनका ही अधिकार था, मतलब आ, जो अंग्रेज आ, थे वही उसका उत्पादन करते थे और आ, मतलब मार्केट में वही सेल करते थे, उस पर जमकर टैक्स भी लेते थे। तो वही गांधी जी मतलब इस पे मतलब बहुत खिलाफ मतलब इसके थे, ठीक है। आ, तो यहाँ एक बार मैं और इसका आंसर पढ़ता हूँ ऊपर से कि देश को एकजुट करने के लिए महात्मा गांधी को नमक एक शक्तिशाली प्रतीक दिखाई दिया। चूँकि नमक एक आ, नमक का अमीर गरीब सभी इस्तेमाल करते थे, क्योंकि यह भोजन का एक अभिन्न हिस्सा था, इसलिए नमक पर कर और उसके उत्पादन पर केवल सरकारी अधिकार को महात्मा गांधी ने सबसे दमनकारी पहलू बताया। सरकारी मीन्स वही जो अंग्रेज उस समय मतलब अंग्रेजों का, ठीक है, क्योंकि उस समय तो अंग्रेजी सरकार थे ना, तो वही कह रहा है यहाँ पे दमनकारी पहलू बताया।
उन्होंने वायसराय, उन्होंने क्या किया कि उस समय के जो वायसराय थे, ठीक है, इरविन, उनको फत, एक पत्र लिखा, पत्र या खत जो भी आप बोल दे, हाँ, तो उन्होंने वायसराय इरविन को खत लिखकर निम्न ग्यारह मांगों का उल्लेख किया। मतलब एक उन्होंने खत लिखा इरविन को, उस समय के जो वायसराय थे, और उसमें ग्यारह मांगों, इसको देखो आप, इसको हाईलाइट कर लो, इसको आप याद रखिएगा, ग्यारह मांगों का उल्लेख किया, ठीक है, मतलब ग्यारह मांगे थी उसमें कि ये ये चीज़ें हमें मतलब सुधार चाहिए, ठीक, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण मांग नमक कर को खत्म करने के बारे में थी। जिसमें जो सबसे महत्वपूर्ण मांग थी उसमें जो नमक पे टैक्स मतलब जनता से वसूला जाता था। एक मिनट, ये पेन नहीं चल रही है, दूसरी पेन ले लेता हूँ, आ, ये देखता हूँ ये चल रही है क्या, सॉरी ये भी नहीं चल रही है, चलो ये नीला वाला ही ले लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं, ये ये हाँ चलो। तो यहाँ पे देखो जिसमें सबसे महत्वपूर्ण मांग नमक कर, यानी वही नमक पे जो टैक्स था उसको खत्म करने की आ, मतलब बारे में थी सबसे महत्वपूर्ण बात उन ग्यारह बातों में, ठीक। इरविन झुकने को तैयार नहीं था, मतलब क्या है कि इरविन मतलब ये जो कर था उसको कम करने के लिए तैयार नहीं था, मतलब वो आ, बिल्कुल इसके खिलाफ था कि नहीं हम लोग नहीं करेंगे, इस पर टैक्स ख़त्म नहीं करेंगे। फलस्वरूप मतलब अब ये नहीं माना इरविन, तो उसी के फलस्वरूप महात्मा गांधी ने अपने अठहत्तर, देखिए सेवन एट, ठीक है, अठहत्तर विश्वस्त यानी जो जिन पे उनको काफ़ी विश्वास था, यानी विश्वस्त सहयोगियों, ठीक है, सहयोगी यानी वही एक तरह से मित्रों भी बोल सकते हो, अपने मित्रों के साथ नमक यात्रा शुरू कर दी। वह डांडी पहुँचे, मतलब वह कहाँ पहुँचे, डांडी पहुँचे। कानून का उल्लंघन किया, कानून का उल्लंघन किया यानी जो भी नमक पे कानून था अंग्रेजों द्वारा बनाया गया था उसका उल्लंघन किया और नमक बनाया, ठीक है। देखो उस समय मतलब अधिकार नहीं था कि आम आदमी नमक बना सकता है, उस समय अंग्रेजों ने ये कानून बना कर रखा था कि केवल अंग्रेज ही नमक बनाएंगे और नमक बेचेंगे, और उस पर मतलब बेचकर वो काफ़ी टैक्स वैक्स सब वसूलते थे। तो वही गांधी जी के खिलाफ, गांधी जी उनके खिलाफ थे। तो वही गांधी जी ने उनका मतलब यह जो कानून था उसको तोड़ा, खुद उन्होंने नमक बनाया और उनके कानून का उल्लंघन किया, ठीक। इस कार्य ने लोगों में राष्ट्रवाद की भावना विकसित की, मतलब इस कार्य ने जो गांधी जी का यह कार्य था वो लोगों में क्या की कि राष्ट्रवाद की भावना विकसित की, ठीक है। और इस प्रकार देश के विभिन्न हिस्सों में लोगों ने नमक कानून तोड़ा और नमक का निर्माण किया, ओके। और साथ ही सरकारी नमक कारखानों के सामने प्रदर्शन किए, जो भी सरकारी यानी जो अंग्रेज अधिक अंग्रेजों के मतलब कारखाने थे नमक कानून नमक बनाने के लिए, उनके मतलब सामने जाकर विरोध किया। तो इस प्रकार ये जो प्रश्न है ना, इसका आंसर लिख सकते हो कि नमक सत्याग्रह क्यों प्रारंभ किया गया था, उसका संक्षिप्त विवरण दीजिए। तो देखिए इसके बारे में मैंने आपको ये डिटेल में बता दिया। अब ऐसा नहीं है कि आप सेम इसी तरह जैसे मैंने ये आंसर लिखा है इसी तरह आप लिखो, नहीं, इसके अलावा जो भी अब आपके मन में आ रहा है, ठीक है, आप मतलब आप खुद से लिख सकते हो इसमें, ठीक है।
हाँ, कुछ इसमें बातें हैं जिनको आपको याद रखना है, जैसे उन्होंने ग्यारह मांगों, मतलब उस समय ग्यारह मांगों को रखा था। उस समय एक वायसराय इरविन था, उसको खत लिखकर उसमें से सबसे जो महत्वपूर्ण मांग थी वो क्या थी, मतलब कर को समाप्त करने की, नमक कर को समाप्त करने की। तो कुछ बातें आपको थोड़ी थोड़ी याद रखनी है और बस आपको एकदम निबंध जैसा, कहानी जैसा आपको लिख डालना है, सिंपल। तो इस तरह से आपको इस क्वेश्चन को करने का चार मार्क, जी हाँ मेरे दोस्तों कितना, चार मार्क आपको मिलेगा। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक। तो आशा करता हूँ ये आपको क्वेश्चन एकदम अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। शायद आधा माधा यह क्वेश्चन याद भी हो गया होगा, ठीक है। आ, बाकी देखना आप खुद ये प्रश्न आएगा आप लोग के एग्जाम में ना, तो आप लिखते चले जाओगे, लिखते चले जाओगे, आप खुद ही पूरा लिख डालोगे, ठीक है। और जैसे यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमने ये लिखा कि आ, मतलब और साथ ही सरकारी नमक कारखानों के आ, सामने प्रदर्शन किया, ठीक है। तो इस पे अब मतलब ये प्रदर्शन वाली चीज़ पे यहाँ आप अपने मन से बनाकर, आपके मन में आइडिया आ रहा है तो कुछ और भी आप बढ़ा सकते हो। मैंने शॉर्ट में ये लिख रखा है, आप मतलब इसको बढ़ा सकते हो। तो आपका मन कि कैसे आप लिख रहे हो, आप जो लिखोगे वही बेस्ट होगा। ऐसा मत सोचना कि मैं टूटी फूटी मतलब शब्द टूटी फूटी चीज़ें यूज कर रहा हूँ तो मतलब वो गलत होगा, नहीं, वही बेस्ट होगा। चलो ये प्रश्न हम लोग का हो गया। अब यहाँ पे ये एक प्रश्न है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और देखो इसमें काफ़ी लोग काफ़ी छोटे छोटा इतना सा छोटा सा आंसर बता देंगे और कहेंगे कि आपको पूरा मार्क मिल जाएगा। ऐसा नहीं है भाई साहब, कम से कम आपको अस्सी शब्द बोला गया है, ठीक है। चार मार्क का प्रश्न है तो आपको कम से कम अस्सी तो लिखना ही है ना। अस्सी नहीं तो आपको सत्तर वर्ड तो लिखना ही है। भले ही अस्सी से आप पार चले जाइए, लेकिन कम से कम मतलब अस्सी से थोड़ा बहुत नीचे मत आइए, सत्तर मतलब चार मार्क का प्रश्न है, इसको भी आपको ध्यान देना है, चार मार्क बहुत होता है, ठीक। चलो इसमें देखो रॉलेट एक्ट के बारे में देखो एक पन्ने मैंने लिखा है, लेकिन आपको याद हो जाएगा वीडियो देखते ही समय, कोई दिक्कत नहीं होगी। देखो सबसे पहले इसमें प्रश्न क्या है आप लोग देख सकते हो। देखो यहाँ कहीं रोलेट एक्ट लिखता है, कहीं रॉलेट एक्ट लिखता है, कहीं रॉलेट एक्ट लिखता है, कोई दिक्कत नहीं, सब एक ही है, ठीक। तो रॉलेट एक्ट क्या था, उसका विरोध कैसे किया गया, उसका क्या परिणाम हुआ। ओके, सबसे पहले तो रॉलेट एक्ट क्या था, देखिए आपके प्रश्न में पूछे आ, मतलब आपके board exam में पूछेगा तो रॉलेट एक्ट क्या था, इसका दो मार्क आपको दे देगा, और उसका विरोध कैसे किया गया इसका एक मार्क दे देगा, और उसका क्या परिणाम हुआ इसका मार्क एक मार्क दे देगा, यानी ये चार मार्क आप लोग का प्रश्न हो जाएगा। अब अगर आप केवल रॉलेट एक्ट क्या था इसको लिखकर छोड़ देते हैं तो आपको केवल दो मार्क मिलेगा, उसका विरोध नहीं लिखते हैं तो आपको एक मार्क नहीं मिलेगा, और उसका परिणाम भी नहीं लिखते हैं तो आपको एक मार्क नहीं मिलेगा, केवल दो मार्क मिलेगा। और सबके बारे में आप लिख देते हैं तो आपको चार नंबर मिल जाएगा। इसमें मुख्यतः एक प्रश्न है, लेकिन इसमें तीन प्रश्न छिपे हुए हैं कि रॉलेट एक्ट क्या था और उसका परिणाम मतलब उसका विरोध कैसे हुआ और उसका परिणाम क्या हुआ। तो चलो इसको हम लोग देखते हैं। सबसे पहले तो रॉलेट एक्ट क्या था इसको हम लोग देखते हैं। तो देखो रॉलेट एक्ट आप सब लोग इसके बारे में पढ़े होंगे और जानते होंगे, ठीक। रॉलेट एक्ट अंग्रेजी सरकार द्वारा लाया गया एक ऐसा कानून था जिसके आधार पर भारतीयों को बिना मुकदमा चलाए।
केवल शक के आधार पर गिरफ्तार किया जा सकता था। ठीक है, क्या रॉलेट एक्ट अंग्रेजी सरकार या अंग्रेजी यानी हुई अंग्रेजों द्वारा, अंग्रेजी सरकार द्वारा लाया गया एक ऐसा कानून था जिसके आधार पर भारतीयों को बिना मुकदमा चलाए केवल शक के आधार पे गिरफ्तार किया जा सकता था और दो सालों तक जेल में बंद किया जा सकता है। यहाँ पे आप ध्यान दे रहे हो कितना ये बुरा कानून था। मतलब जो भी लोग, मतलब जो भी भारतीय हैं उनको अगर अंग्रेज अधिकारियों को शक होता है कि ये कुछ गड़बड़ कर रहा है तो केवल शक के आधार पर गिरफ्तार कर लेंगे, फैक्ट चेक नहीं करेंगे इसने वास्तव में गड़बड़ किया कि नहीं किया। और दो साल तक देखो यहाँ पे दो साल तक जेल में भी बंद रख सकते हैं। अभी क्या है, अभी का रूल आप देखते हो कि कोई भी मतलब है आ, मतलब कोई पुलिस अगर उसको पकड़ती है तो दो तीन दिन रिमांड पे रखकर छोड़ देती है, ठीक है, उससे अधिक नहीं रख पाएगी। ज़्यादा पुलिस ज़्यादा दिन तक किसी व्यक्ति को रख देगी ना तो कोर्ट से पुलिस को फटकार मिल जाएगी। लेकिन उस साल देख रहे हो मतलब ये कि कितना बुरा कानून था रॉलेट एक्ट कि दो साल तो तक मतलब जेल में बंद कर सकते थे और वो भी केवल शक के आधार पे। ये तो गलत था ना, बहुत गलत कानून था। और इसके अलावा और भी इस कानून में बहुत सारी बुराइयाँ थी, इसमें मेन जो चीज़ है उस पर फोकस किया गया है। ठीक, आगे चलते हैं। इस कानून को लाने का मुख्य उद्देश्य भारतीय क्रांतिकारियों को दबाना था। देखिए मतलब ये कानून जानबूझकर अंग्रेजी सरकार द्वारा लाया गया था और इसलिए लाया गया था ना कि मतलब जैसे जो भी भारतीय क्रांतिकारी हैं, मतलब अंग्रेजी सरकार के विरुद्ध मतलब जो भी क्रांति कर रहे हैं, क्या हो मतलब उन्होंने सोचा था ऐसा, मतलब जानबूझकर ये आ, मतलब एक्ट लाया था। उन्होंने सोचा था कि जो भी क्रांति करे उनको किसी ना किसी आ, मुद्दे में फंसा कर और जेल में बंद कर दिया जाए। तो नहीं, उन्होंने यही रॉलेट एक कानून लाया और मान लो कोई भी क्रांतिकारी जैसे अंग्रेजों के खिलाफ प्रदर्शन करते थे तो वो इसी कानून का हवाला देकर कि मतलब ये लोगों को भड़का रहा है अंग्रेजी सरकार के खिलाफ और उसको मतलब पकड़ कर ले जाकर जेल में बंद कर देते थे। तो ये था रॉलेट एक्ट जो काफ़ी ख़राब कानून था। ठीक, तो इस कानून को लाने का मुख्य उद्देश्य भारतीय क्रांतिकारियों को दबाना था। ऐसे एक लाइन बनाकर आप लोग लिख दोगे। इस कानून के तहत अपराधी को उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करने वाले का नाम जानने का अधिकार भी समाप्त कर दिया गया था। यहाँ पे देखो ये क्या है, यानी जैसे मतलब कोई मुकदमा कर रहा है, ठीक है, तो देखो इस समय क्या है, हम पे अगर कोई मुकदमा करता है, ठीक है, केस करता है, तो हमें हंड्रेड परसेंट मतलब ये अधिकार है कि कौन केस किया है हम जान सकते हैं, ठीक है, जान का जान क्या सकते हैं, ये तो ऑफिशियली होता है, ठीक है। लेकिन उस समय ऐसा नहीं, मतलब इस कानून के तहत ऐसा अधिकार भी नहीं दिया गया था, ठीक है, कि मतलब जिस पे केस किया गया है वो जान सके कि किसने केस किया है। तो आप समझ सकते हो ये जानबूझकर अंग्रेजों ने ऐसा कानून लाया था, ठीक है, क्योंकि अंग्रेज मतलब झूठ मूठ का भी चाहते थे कि भारतीय क्रांतिकारियों को हम फंसा दें, ठीक। भाई कोई भी अगर प्रदर्शन कर रहा है, कहेंगे कि भाई तुम गड़बड़ कर रहे हो, उठो, इसने तुम्हारे ऊपर केस किया है, और पूछेगा कि किसने केस किया है, तो भाई बत नहीं बताने का मतलब अधिकार भी उन्होंने छीन रखा था कैदियों से, ठीक है। तो कहेंगे कि हमारे बताने का अधिकार नहीं है इस कानून के तहत, चलो तुम जेल चलो, और जेल में जाकर दो साल तक ठूंस देंगे, दो सालों तक बंद भी कर देंगे। तो ये बहुत बुरा कानून था। तो ये था रॉलेट एक्ट, ठीक है। रॉलेट एक्ट क्या था, तो इसके बारे में कुछ इस प्रकार आप लोग लिख सकते हो। देखो मैंने लिखा है इस तरह, बाकी अगर आपके मन में कोई और आइडिया हो कि आप किसी और प्रकार से इसका आंसर लिख सकते हो तो नो डाउट यार आप लिख लेना, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। आ, इसमें जो मैंने लिखा है ऐसा नहीं कि जैसे जैसे मैंने लिखा है एक एक लाइन वैसे ही आपको लिखना है, नहीं, आपका मन, आप जैसे आपके दिमाग में आ रहा है आइडिया, ठीक है, आ, वैसे आप लिखना। चलो आगे हम लोग चलते हैं। अब इसका मतलब उसका विरोध कैसे, यहाँ पे प्रश्न था कि उसका विरोध कैसे किया गया, तो देखो यहाँ पे उसके बाद एक विरोध हेडिंग डाल दोगे, एक लाइन छोड़कर विरोध हेडिंग डाल दोगे, और विरोध कैसे किया गया तो देखिए इसमें लिखोगे आप लोग कि भारतीय लोगों ने रॉलेट एक्ट का विरोध निम्न तरीकों से किया, और किन किन तरीकों से किया, जैसे इसमें फर्स्ट आप लोग आ, मतलब लिखोगे कि विभिन्न शहरों में रैली जुलूसों का आयोजन किया गया। विभिन्न शहरों में क्या हो कि रैली जुलूसों का आयोजन किया गया और इसका विरोध किया गया रॉलेट एक्ट का। और सेकंड आप लोग लिखोगे कि रेलवे वर्कशॉप्स में कामगार हड़ताल पर चले गए, यानी उस समय भाई रेलवे का काफ़ी काम जोरों शोरों से चल रहा था, आप सब लोग जानते हो। तो उस समय क्या हो कि जो रेलवे वर्कशॉप्स यानी रेलवे में जितने भी कर्मचारी थे रेलवे को बनाने में मतलब कामगार लग, लगे हुए थे, उनमें से अधिकांशतः ने मतलब अपना काम छोड़ दिया, ठीक है, और हड़ताल पे चले गए, मतलब रॉलेट एक्ट के विरोध में, ठीक। अगला है दूसरे के बाद तीसरा कि कई शहरों में दुकानदारों ने दुकान बंद करके अपना विरोध जताया। तो ये तीन लिख सकते हो। बाकी इसमें अगर और आप बढ़ाना चाहते हो तो चौथा दाकर लिख सकते हो कि जो छात्र थे उन्होंने मतलब अंग्रेजी स्कूलों में जाने से मना कर दिया, ठीक है, और वो भी विरोध प्रदर्शन में शामिल हो गए, ठीक। उसके अलावा और भी लाइन बढ़ाकर लिखना चाहते हो तो पांचवा आप लोग लिख सकते हो कि जितने बहुत सारे भारतीय लोग जो अंग्रेज़ों के यहाँ काम करते थे उन्होंने भी रॉलेट एक्ट का विरोध किया और उन्होंने अपनी वहाँ से जॉब छोड़कर, यानी वही नौकरी छोड़, नौकरियाँ छोड़कर और रॉलेट एक्ट के खिलाफ मुख मतलब हड़ताल पे जाने लगे, ठीक है, उसका विरोध करने लगे, रैली जुलूसों का आयोजन करने लगे। तो ऐसे आप बनाकर लिख सकते हो, ठीक है। तो ये था इसका विरोध। चूँकि ये एक मार्क का है तो इसका बहुत बड़ा आंसर नहीं लिखना है, ठीक। तो आप लोग इसमें लिख लेना विरोध के बारे में। अब इसका परिणाम क्या हुआ, क्योंकि अंत में पूछा है कि उसका परिणाम क्या हुआ, रॉलेट एक्ट का क्या परिणाम हुआ। भाई रॉलेट एक्ट का बहुत बुरा परिणाम हुआ, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए लिखा हूँ मैंने, अंग्रेजों ने क्रांतिकारियों पर दमन शुरू करने के साथ मार्शल लॉ लागू कर दिया। अंग्रेजी मतलब अंग्रेजों ने इस कानून के तहत जो क्रांतिकारी थे उन पे तो दमनकारी मतलब दमन करते ही थे, जैसे मतलब उनको आ, मतलब इतना इस कानून का वर्चस्व उन्होंने बढ़ा दिया था कि जो छोटे मोटे क्रांतिकारी थे वे डरते थे आ, कहीं भी मतलब कुछ भी बोलने से कि हम अगर कुछ भी बोल देते हैं तो ये झूठ मूठ का उस कानून का हवाला देकर और मुझे जेल में बंद कर देंगे। तो वही इनका दमन करते थे अंग्रेज। तो अंग्रेजों ने क्रांतिकारियों पर दमन शुरू करने के साथ साथ दमन तो शुरू किया ही, और साथ में एक समय आया कि उस समय मार्शल लॉ उन्होंने लागू कर दिया। मार्शल लॉ मीन्स मतलब बहुत विरोध प्रदर्शन होने लगा, तो उन्होंने क्या किया कि मार्शल लॉ लागू कर दिया। मार्शल लॉ मीन्स जैसे ये मतलब ये होता है कि जैसे मतलब कहीं कानून व्यवस्था भंग हो जाए, मतलब ऐसी स्थिति आ जाए कि यहाँ पे मतलब जो सामान्य पुलिस है उसके बस की बात न रह जाए जनता, तो वहाँ पे मतलब मार्शल लॉ लागू कर दिया जाता है। मार्शल लॉ मीन्स जैसे मतलब इसमें आ, जो मतलब सैनिक होते हैं, सैनिकों का शासन इसको बोलते हैं। जैसे मान लीजिए हम भी अभी मतलब इस टाइम भी अगर मान लो कहीं पे भी दंगा हो जाता है, बहुत बड़ा दंगा, लोग एक दूसरे को मारने लगते हैं, पीटने लगते हैं, लोग मतलब पुलिस पे हमला करने लगते हैं, पुलिस को पीटने लग, लग मतलब पीटने लगते हैं, आ, आ, जैसे पुलिस चौकियाँ उनको जलाने लगते हैं, तो इसका मतलब वहाँ के पुलिस के बस में वो जनता नहीं रही। तो वहाँ पे गवर्नमेंट क्या करेगी कि मार्शल लॉ लागू कर देगी। मार्शल लॉ लागू कर देगी तो वहाँ पे मतलब जो सैनिक है यानी आर्मी वाले आ जाएंगे और पूरा आर्मी वालों का वहाँ पे कानून काम करेगा, उसमें कोई अदालत सदालत नहीं होगी। चाहेंगे वहाँ आर्मी वाले तो किसी को मृत्यु दंड तक भी दे सकते हैं। तो ये मतलब मार्शल लॉ एक कानून होता है, मैंने बताया। तो यही कानून उस समय उन्होंने भी लागू कर दिया था, ठीक है, कि मतलब उनके दमन के साथ साथ उन्होंने मार्शल लॉ लागू कर दिया, ठीक है। और इसी के कारण देखिए जो 13 अप्रैल 1919 का जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, आप सब लोग जानते हो कि जो 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था पंजाब के अमृतसर में, उस समय ये मार्शल लॉ लागू था। और उस समय 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग नामक जगह पे, ठीक है, बहुत सारे लोग इकट्ठा हो गए थे और उसमें मतलब अंग्रेज़ों के खिलाफ प्रदर्शन भी कर रहे थे, कुछ मतलब अपनी राजनीतिक चीज़ों पे बात भी कर रहे थे, ठीक है। तो उस समय क्या था कि अंग्रेज़ों का मतलब जो ये कानून था मार्शल लॉ, इसके अनुसार मतलब मतलब बहुत कम लोग, चार पांच लोग एक जगह इकट्ठा नहीं हो सकते थे, आ, मतलब ये और अभी भी है इस कानून में ऐसा, ठीक है। तो उस समय इन्होंने ये जानबूझकर ये कानून लागू किया ताकि मतलब एक जगह जुटकर और मतलब कुछ अंग्रेजी मतलब सरकार के खिलाफ रणनीति न बनाए भारतीय लोग। तो क्या हुआ कि उसमें जुट गए थे काफ़ी सारे व्यक्ति, तो एक मतलब आपने सुना होगा जनरल डायर का, उसने मतलब अपने सैनिकों के साथ गया और उन पे पूरा का पूरा गोलियां बरसा दिया, उसमें बहुत सारे भारतीय लोगों की, भारतीय क्रांतिकारियों की मृत्यु हो गई, ठीक है। तो वो मतलब जलियांवाला बाग हत्याकांड भी क्या था कि यही कहीं ना कहीं रॉलेट एक्ट का ही परिणाम था। तो इस तरह से भी ये परिणाम में आप लोग लिख सकते हो कि अंग्रेजों ने क्रांतिकारियों पर दमन शुरू करने के साथ साथ मार्शल लॉ लागू कर दिया और 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ। तो परिणाम में ये लिख दोगे, आपको इसका एक मार्क, इसका एक मार्क और आपको दो मार्क इसका, यानी आपको चार मार्क यहाँ से मिल जाएगा।
आ, बाकी ये हम लोगों ने दोनों क्वेश्चन समाप्त कर लिया। दोनों के दोनों जो ये क्वेश्चन थे काफ़ी इंपॉर्टेंट थे, चार चार मार्क में आप लोग के एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है। तो इनको आप तैयार कर लेना। बाकी अगर आपको और इसी प्रकार की वीडियो चाहिए तो आप बताना, इसी प्रकार की मैं जैसे दो दो क्वेश्चन तीन तीन क्वेश्चन लाता रहूँगा आपके लिए, ठीक है। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ये अच्छा भी रहता है, एक लंबी वीडियो एक एक दो दो घंटे बनाने से अच्छा कि ये थोड़ा मतलब पंद्रह बीस मिनट की वीडियो बनाऊँ जिससे आपको भी अच्छे से याद हो जाए और मुझे भी वीडियो बनाने में अच्छा रहे। चलो इसी तरह लाऊंगा मैं। आ, चलो तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।